तो ये मेरा एक complex नंबर है थ्री माइनस फोर आई और उसको मैंने इस complex प्लेन पे प्लॉट किया हुआ है। मैं रियल एक्सेस पे तीन यूनिट आगे गया और इमेजिनरी एक्सेस में चार यूनिट नीचे गया। तो थ्री माइनस फोर आई ये मेरा complex नंबर आ गया थ्री माइनस फोर आई। और अब मैं चाहता हूँ कि इस complex नंबर की एब्सोल्यूट वैल्यू की बात करूँ। तो रियल नंबर्स में हम जानते हैं कि एब्सोल्यूट वैल्यू होती है डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजिन। मैं यहाँ लिखता हूँ एब्सोल्यूट वैल्यू, एब्सोल्यूट वैल्यू होती है distance from origin, distance from origin. और हम इसका एग्जाम्पल भी देख सकते हैं, जैसे ये मेरा रियल एक्सिस है, ये मैंने रियल एक्सिस बनाया और ये मेरा ओरिजिन है। अगर मैं टू की एब्सोल्यूट वैल्यू लूँ तो टू की एब्सोल्यूट वैल्यू हो जाएगी मेरी इसकी डिस्टेंस ओरिजिन से। तो हम देख सकते हैं ये दो यूनिट दूर है, तो इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू हो जाएगी टू। वैसे अगर मैं कोई नेगेटिव नंबर लूँ, जैसे मैंने नंबर लिया माइनस थ्री, इस माइनस थ्री की एब्सोल्यूट वैल्यू हो जाएगी, माइनस थ्री की एब्सोल्यूट वैल्यू हो जाएगी मेरी थ्री, क्योंकि इसकी डिस्टेंस ओरिजिन से तीन यूनिट है। ये जो डिस्टेंस है ये है तीन यूनिट। तो जो लॉजिक हम रियल नंबर्स के लिए लगाते हैं उसी लॉजिक से हम एब्सोल्यूट वैल्यू complex नंबर की भी डिफाइन करते हैं। हम बोलते हैं एब्सोल्यूट वैल्यू हो जाएगी डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजिन। तो ये मेरा पॉइंट है complex प्लेन पे, इसकी डिस्टेंस ओरिजिन से ये वाली हो जाएगी, ये इसकी डिस्टेंस हो जाएगी। तो इस डिस्टेंस को हम बोलेंगे, इसकी जो लेंथ होगी इसको हम बोलेंगे ये हो जाएगी absolute value three minus four i की। तो अब हमें सोचना है कि हम इस डिस्टेंस को कैसे निकालें। तो यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो मैं एक राइट ट्रायंगल बना सकता हूँ। अगर ये मेरा एक्सिस परपेंडिकुलर है तो मैं बोल सकता हूँ कि ये जो लेंथ है मेरी, ये अगर मैं इसे लेंथ बनाऊँ तो ये लेंथ जो है मेरी ये है तीन यूनिट, क्योंकि ये तीन यूनिट आगे बढ़ा है इस डायरेक्शन में। और ये वाली जो लेंथ है, ये जो परपेंडिकुलर लेंथ है, ये हो जाएगी इसकी चार यूनिट, क्योंकि ये चार यूनिट नीचे आया है। तो इस ट्राइंगल में ये एंगल 90 डिग्री है, यह है तीन यूनिट और यह है चार यूनिट, तो मैं हाइपोटेन्यूज निकाल सकता हूँ। तो यहाँ पर अगर मैं पाइथागोरस थ्योरम लगाऊँ तो इसकी हाइपोटेन्यूज हो जाएगी जो है mod of three minus four i इसका स्क्वायर, हाइपोटेन्यूज स्क्वायर हो जाएगा मेरा परपेंडिकुलर स्क्वायर जो है फोर स्क्वायर प्लस बेस स्क्वायर जो है थ्री स्क्वायर। तो ये हो जाएगा four square plus three square, और इसकी जो वैल्यू है ये हो जाएगी फोर स्क्वायर होता है मेरा सिक्सटीन प्लस थ्री स्क्वायर होता है मेरा नाइन। तो अगर मैं इसकी वैल्यू देखूं तो ये हो जाएगा सिक्सटीन प्लस नाइन यानी कि ट्वेंटी फाइव। तो मैं बोल सकता हूँ कि जो इसका एब्सोल्यूट वैल्यू है ये है थ्री माइनस फोर आई का स्क्वायर, इसका स्क्वायर हो जाएगा मेरा ट्वेंटी फाइव। और क्योंकि एब्सोल्यूट वैल्यू मेरी लेंथ है तो मैं पॉजिटिव नंबर्स की बात कर रहा हूँ, तो दोनों साइड का अगर मैं स्क्वायर रूट लूँ तो ये हो जाएगा मेरा थ्री माइनस फोर आई की एब्सोल्यूट वैल्यू, ये इसकी लेफ्ट हैंड साइड में आ जाएगी, और इसकी राइट हैंड साइड हो जाएगी ट्वेंटी फाइव का पॉजिटिव रूट या फिर इसका प्रिंसिपल स्क्वायर रूट। तो ये हो जाएगा मेरा ट्वेंटी फाइव का रूट होता है मेरा फाइव, तो यानी कि थ्री माइनस फोर आई की एब्सोल्यूट वैल्यू हो जाएगी मेरी फाइव, या फिर मैं बोल सकता हूँ कि इसकी जो डिस्टेंस है ओरिजिन से वो हो जाएगी फाइव।
अब इसी चीज़ को समझने का एक दूसरा तरीका ये भी है, अगर मैं ये ग्राफ ना बनाना चाहूँ, अगर मैं सिर्फ complex नंबर को देख के इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू निकालना चाहूँ, तो मैं बोल सकता हूँ कि इसके रियल पार्ट और इमेजिनरी पार्ट को अगर मैं स्क्वायर कर दूँ, जैसे अगर मैं इसका रियल पार्ट है जो है थ्री स्क्वायर और जो इसका इमेजिनरी पार्ट है जो है माइनस फोर इसका स्क्वायर, अगर मैं इन दोनों के रियल और इमेजिनरी पार्ट को स्क्वायर करके इनको ऐड कर दूं और फिर इसका स्क्वायर रूट लूँ और फिर इसका स्क्वायर रूट लूँ, तो ये हो जाएगी मेरी इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू। अगर हम इसको चेक करना चाहें तो यह थ्री स्क्वायर जो है नाइन और यह माइनस फोर स्क्वायर जो है सिक्सटीन, तो नाइन और सिक्सटीन हो जाएगा मेरा ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट हो जाएगा मेरा फाइव। तो ये भी एक तरीका हुआ इसके एब्सोल्यूट वैल्यू को निकालने का। हम यहाँ पर भी पाइथागोरस थ्योरम लगा रहे हैं, लेकिन हमें डायग्राम बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ रही है।